StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है study iq में। मैं हूं आपका दोस्त और एजुकेटर दीपांशु सिंह और मैं यहां पढ़ा रहा हूं ज्योग्राफी, जियोपॉलिटिक्स अलोंग विद सोशोलॉजी। उसके अलावा करंट इश्यूज भी मैं यहाँ पे आपको पढ़ाता हूँ। तो continuing our series of geography and geopolitics, आज हम लोग बात करने वाले हैं ज्योग्राफी का एक बड़ा ही कोर कॉन्सेप्ट माना जाता है el nino and la nina, ENSO या el nino southern oscillation भी बोलते हैं। तो इनके बारे में आज हम समझने की कोशिश करेंगे इस डिटेल्ड वीडियो में कि ये क्या होते हैं और कैसे इम्पैक्ट करते हैं अलग अलग देशों को, स्पेशली इंडिया के in terms of agriculture and monsoon को। और साथ ही साथ एक स्टडी आई है जिसके बारे में हम देखेंगे कि स्टडी ऐसा कुछ सजेस्ट कर रही है कि over the period of time ये और सिवियर होने वाले हैं। तो ऐसा क्यों बोला जा रहा है el nino and la nina के बारे में, उसको हम लोग आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो एक नई स्टडी है वो ये सजेस्ट कर रही है कि जो क्लाइमेट चेंज होने वाला है या जो चल रहा है क्लाइमेट चेंज, उसका इम्पैक्ट और ज़्यादा सिवियर हो जाएगा आने वाले कुछ समय में। और स्पेशली ऐसा माना जा रहा है कि भाई 2030 तक जो el nino और la nina का इम्पैक्ट है वो और सिग्निफिकेंट और हार्मफुल होगा, डिटोरिएटिंग होगा, स्पेशली जो कोस्टल आइलैंड स्टेट्स हैं और जहाँ पे एग्रीकल्चर डोमिनेंट इकोनॉमी का एक पार्ट है वो बहुत एडवर्सली भी इफेक्ट हो सकता है, विद क्रॉप पैटर्न चेंज कर सकते हैं। तो वो स्टडी अभी जो है अगर हम देखेंगे उस पर एक डिटेल वीडियो हम अलग से करेंगे, बट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जो जनरली मैं स्टूडेंट्स और एस्पिरेंट्स में देखता हूँ कि उनमें अभी भी el nino और la nina का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। तो आज की इस वीडियो में मैं डिटेल तरीके से आपको बताऊंगा पूरा कॉन्सेप्ट ज्योग्राफी का, कोर कॉन्सेप्ट है ज्योग्राफी का, कि el nino la nina कैसे आता है, क्या इंपैक्ट करता है, trade winds and all of those aspect, क्योंकि इसके ऊपर prelims में रेगुलरली सवाल आता रहा है। आपको पीवाईक्यू मैंने पहले भी बताया है, बहुत ज़रूरी है अगर आपको इस exam को क्लियर करना है कि पीवाईक्यू के साथ आप जुड़े रहें। सिलेबस एंड पीवाईक्यू दो आपके इंपॉर्टेंट ब्रह्मास्त्र हैं इस exam को क्लियर करने के लिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं el nino la nina actually में जो वर्ड है, पहली बार जो ये फिशरमैन कम्युनिटी थी तो वो लिटिल बॉय के नाम से स्पेनिश वर्ड है। Nino means little boy and nina means little girl, तो वहां से निकल के आया है ये। और जनरली आप देखते हैं जो लैटिन अमेरिकन कंट्रीज है वहाँ स्पेनिश इन्फ्लुएंस था, तो उन्होंने पहली बार ऐसा अनइवन सा कुछ फिनोमिना डिस्कवर किया जिसके बाद उन्होंने नाम दिया। और जनरली विंटर कंडीशंस में वहाँ पे आता है, इंडिया में हमारे यहाँ जनरली ये समर कंडीशंस के टाइम पे आता है el nino. तो el nino क्या होता है, इसको एंसो भी क्यों बोलते हैं, क्या फैक्टर्स हैं, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। बट उसके पहले अगर आप मुझसे ज्योग्राफी इतनी डिटेल तरीके से डीप लेवल में पढ़ना चाहते हैं तो डीप लाइव कोड यूज करिए आज ही और सब्सक्राइब करें Batch 9 को, जिसमें मैं ज्योग्राफी स्टार्ट करने वाला हूं सुबह 8 बजे से। 18,999 में आपको पूरा सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा 2 साल के लिए, जिसको आप जब जब भी चाहें देख सकते हैं with live mentorship and daily answer writing, that's the most crucial aspect. उसके अलावा आप मुझसे जुड़ सकते हैं मेरे अलग अलग सोशल मीडिया हैंडल्स पे, टेलीग्राम पे पीडीएफ के लिए, और उसके अलावा आप मेरी बुक भी रेफर कर सकते हैं फॉर इंटरनेशनल रिलेशंस। तो coming back to the core concept of geography, El nino la nina समझने के लिए देखिए दो तीन चीजें प्री रिक्विजिट हैं। एक तो आपको ज्योग्राफी में जो हम लोग बोलते हैं प्रेशर बेल्ट्स, ठीक है, कैसे प्रेशर बेल्ट्स बनते हैं और उससे जो जनरेट होती हैं परमानेंट विंड का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, ठीक है, नहीं भी पता है थोड़ा बहुत डिस्कस कर लेंगे। और उसके साथ साथ कुछ क्रूशल कॉन्सेप्ट होते हैं, जैसे कि हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं, उसको बोलते हैं अपवेलिंग, ठीक है, कुछ निकल रहा है, ऊपर आ रहा है, क्या आ रहा है उसके बारे में बात करेंगे। तो el nino और la nina के लिए ये दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। वैसे अगर हमें समझना है कि el nino और la nina क्या है, तो उसके लिए मैं आपको एक रेफरेंस के तौर पे बता देता हूं। देखिए el nino या एनसो भी जब हम इसको हम बोलते हैं तो इसको बोलते हैं el nino southern oscillation. Oscillation मतलब होता है ना आगे पीछे होना, पेंडुलम की तरह कुछ आगे पीछे दो जगह के बीच में चीज घूम रही है ऐसे, है ना, फिजिक्स में पढ़ते थे हम लोग। तो ऐसा ही कुछ यहाँ पे हो रहा है, लेकिन ये पानी में हो रहा है और स्पेसिफिकली किस एरिया में हो रहा है, पैसिफिक ओशन में। अगर मैं अब बिल्कुल एग्जैक्ट चीज पे आ जाऊं कि el nino में क्या होता है, El Nino leads to abnormal warming, मतलब एबनॉर्मल है ये, warming of eastern Pacific waters. अभी मैप पे देखेंगे डिटेल में, ठीक है। और इसका ठीक उल्टा होता है La nina, वेस्टर्न पैसिफिक ज्यादा गर्म हो जाता है। तो इसको मैप पे पूरा सीक्वेंस ऑफ इवेंट देख के हम समझेंगे कि क्या हो रहा है। तो देखिए नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है, इसको फिर हम एक ब्लैंक मैप पे भी समझेंगे, अभी आप डायग्राम पे देख लीजिए। El nino जो फिनोमिना है, ठीक है, इसमें एक जो सर्कुलेशन पैटर्न बनता है विंड का, उसको वॉकर सर्कुलेशन भी बोलते हैं। Walker circulation because is named after the person who discovered this. देखिए नॉर्मली क्या होता है आपको पता है, ट्रेड विंड्स ब्लो कर रही होती है इस रीजन में, ठीक है, ट्रेड विंड्स अगर आपने नहीं पढ़ा है तो परमानेंट विंड्स वाला टॉपिक आपको देखना पड़ेगा। तो ट्रेड विंड्स इस रीजन में ब्लो कर रही हैं, ठीक है, बिटवीन 30 डिग्री एंड, uh, uh, 0 डिग्रीज के बीच में, नॉर्थ एंड साउथ। अब जब ये ट्रेड विंड्स ब्लो करती है तो ये क्या करती है, गर्म पानी यहाँ पे एक, एक, जो है अक्यूमुलेट कर देती है। कहाँ पे अक्यूमुलेट कर देती हैं, टुवर्ड्स दी इंडोनेशिया ऑस्ट्रेलियन साइड। अब जहाँ गर्म पानी हो जाता है, आपको पता है warm water low pressure create कर देगा, और क्योंकि यहाँ से गर्म पानी शिफ्ट हो रहा है तो कंपैरेटिवली कूलर वाटर है, और जहाँ कूल वाटर होता है वहाँ हाई प्रेशर होता है, और जहाँ लो प्रेशर होता है वहाँ क्लाउड्स बनते हैं, कन्वेक्शन होता है, यहाँ बारिश होगी और यहाँ पे हवा जो है नीचे डिसेंड करेगी ठंडी होके, यहाँ बन जाएगा आपका हाई प्रेशर, यहाँ होगी ड्राई कंडीशन। ये है नॉर्मल कंडीशन। अब उसी चीज को अगर हम यहाँ पे समझें तो क्या हो रहा है, अब जैसे इसको मान लीजिए कि ये है आपका ये वाली कोस्ट, ठीक है, सदर्न अमेरिकन कोस्ट है, यहाँ से गर्म पानी शिफ्ट हो रहा है ऑस्ट्रेलिया की तरफ, तो दैट मीन्स जब ये गर्म पानी शिफ्ट हो रहा है, ऊपर से जा रहा है, तो यहाँ जगह खाली हो रही है, और अगर यहाँ जगह खाली हो रही है तो इसको फिलअप करने के लिए ठंडा नीचे से पानी ऊपर उठेगा। वो ठंडा पानी जब नीचे से ऊपर उठता है तो अपने साथ डिजॉल्व मिनरल्स और कई सारे छोटे छोटे जीव को लेके आता है और वो सरफेस पर आ जाते हैं, उनको खाने के लिए पीछे पीछे मछलियाँ आ जाती हैं। तो ये जो छोटे छोटे जीव हैं इनको हम फाइटोप्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन्स बोलते हैं, और इनके पीछे पीछे जो मछलियाँ आती हैं वो क्या होती हैं, फिशिंग के लिए बड़ी अच्छी होती हैं यहाँ के लोगों के लिए, तो बल्ले बल्ले हो जाती है लोगों की, यहाँ पे मछली पकड़ने को मिलती है। इस प्रोसेस को हम अपवेलिंग बोलते हैं। जो ये कोल्ड और न्यूट्रिएंट रिच वाटर नीचे से ऊपर उठता है, ठीक है, उससे ये बहुत अच्छे सूटेबल फिशिंग ग्राउंड्स बनाता है। और उसका कारण क्या है, उसका कारण है ट्रेड विंड्स गर्म पानी को सरफेस से ड्रैग करते हुए ले जाती है। तो ट्रेड विंड्स जैसा कि आप जानते हैं परमानेंट विंड्स हैं, ये क्या करती हैं, यहाँ से ब्लो कर रही हैं, सरफेस पे, सतह पे जो गर्म पानी है उसको ऑस्ट्रेलिया की तरफ शिफ्ट कर रही हैं, और उसके शिफ्ट करने से क्या हो रहा है, ऊपर के लेवल पे पानी कम हो रहा है, नीचे से ठंडा पानी उसको रिप्लेस करने के लिए ऊपर उठ रहा है, और जिससे वो न्यूट्रिएंट रिच वाटर ऊपर आता है, जिसको पीछे पीछे मछलियां खाने आती हैं, और इसको हम बोलते हैं अपवेलिंग प्रोसेस। तो ये साउथ अमेरिका में नॉर्मल कंडीशन में होता है, और साउथ अमेरिका में जनरली ड्राई कंडीशन, इसीलिए आप जानते हैं यहाँ पे डेजर्ट्स हैं, ठीक है, पेरू, चिली, अटाकामा रीजन, ये सब जो है, तो ये हाई प्रेशर रीजन है, बारिश यहाँ कम होती है। नॉर्मली बारिश आपकी ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, इंडिया पे अच्छी बारिश होती है during the summer season generally अगर हम देखें। अब ऐसा कुछ होता है लगभग तीन से पांच सालों में जिसकी वजह से ये पैटर्न थोड़ा गड़बड़ा जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है। तो ऐसा क्या होता है, उसी को हम लोग बोलते हैं एनसो का डेवलप होना या el nino का डेवलप होना। तो <clears throat> अब यहां देखिए, अब ये हमारा वेस्टर्न पैसिफिक है, ये हमारा सेंट्रल पैसिफिक है, ये हमारा ईस्टर्न पैसिफिक, ठीक है। नॉर्मल कंडीशन में ये हो रहा है गुड Indian Monsoon, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रही है, बारिश अच्छी हो रही है क्योंकि नॉर्मल कंडीशन में हमारे यहाँ कोई दिक्कत नहीं होती, बारिश यहाँ पे हो रही है वेस्टर्न साइड में, ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, इंडिया की तरफ। अब ऐसा कुछ होता है कि आपकी ट्रेड विंड्स तो पहले हो जाती हैं वीक, और ट्रेड विंड वीक होने से क्या होता है, जो यहाँ पे पानी इकट्ठा हो रखा था ना, गर्म पानी, वो वापस फ्लो करने लग जाता है towards eastern Pacific. One of the कारण, वन ऑफ द रीजन उसका है काउंटर इक्वेटोरियल करंट। आपके ओशन में भी करंट्स होते हैं जो उसको धक्का मारते हैं वापस, वो भी है। तो वो पानी जो इतना ज़्यादा अक्यूमुलेट हो गया है वो वापस जाता है, और उसके जाने से क्या हो रहा है, अब आप देख रहे हो कुछ पानी तो सेंट्रल पैसिफिक में रह गया और कुछ पानी यहाँ पे वापस गर्म पानी यहाँ अक्यूमुलेट हो गया। अब गर्म पानी यहाँ आ गया तो ये लो प्रेशर हो गया, गर्म पानी यहाँ आ गया तो ये लो प्रेशर हो गया। गर्म पानी जहाँ है वहाँ पे इवेपोरेशन होगा, कन्वेक्शन होगा, ऊपर हवा जाएगी, क्लाउड्स बनेंगे, और जहाँ पे ठंडा पानी है वहाँ क्या होगा, हाई प्रेशर बनेगा। तो अब यहाँ पे सूखा हो जाता है, यहाँ आ जाती है drought like condition in western portion of the Pacific, that is around Indonesia Australia. और बारिश होने लग जाती है साउथ अमेरिका में बड़ी ज़बरदस्त, और क्योंकि वहाँ पे जनरली ड्राई एरिया रहता है, जब बारिश होती है तो वहाँ पे क्योंकि प्लांट्स इतने रहते नहीं है और प्लांट्स है नहीं, डेजर्ट एरिया, जब बारिश होगी स्ट्रॉन्ग कन्वेक्शनल करंट होगा तो वहाँ बाढ़ टाइप सिचुएशन आ जाती है, और वो उन लोगों के लिए अच्छा नहीं क्योंकि फिर वहाँ पे अपवेलिंग रुक जाती है, वहाँ के लोग जो फिशरीज पे डिपेंड करते हैं वो फिशिंग नहीं कर पाते हैं। और साथ साथ एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ भी होती है, वहाँ पे जो फिशेस को खाने के लिए ना गुआनो अलग अलग बर्ड्स आती हैं, तो इनकी बर्ड की जो ड्रॉपिंग होती है वो bird dropping is good in phosphate and other mineral, और वो इनकी फर्टिलाइजर इंडस्ट्री के लिए यूज़ होती है, तो वो भी आपकी एडवर्सली इम्पैक्ट होती है। तो देख रहे हो कैसे हमारे इकोसिस्टम में हर चीज़ इंटरकनेक्टेड है, तो ये इन्वायरमेंट से भी एक लिंक टॉपिक हो गया। तो अब ऐसा क्यों होता है, क्या कारण है, इसको थोड़ा और डिटेल में देखते हैं विथ अ ब्लैंक मैप कि क्या हो रहा है। ये रीजन आपका कहलाता है वेस्टर्न पैसिफिक, ये है सेंट्रल पैसिफिक प्रशांत महासागर, और ये है आपका ईस्टर्न पैसिफिक। तो और थोड़ा डिटेल में देखते हैं। नॉर्मल कंडीशन में कुछ नहीं है। नॉर्मल कंडीशन में क्या है, देखो जी, ट्रेड विंड्स इधर ऐसे फ्लो करती हैं आपकी इस डायरेक्शन में, नीचे से ट्रेड विंड साउथ से आ रही हैं, उधर से north east and south east trade winds. अब ये ट्रेड विंड्स क्या कर रही है, यहाँ पे जो गर्म पानी है सरफेस पे उसको धक्का लेके इधर अक्यूमुलेट कर रही है, तो सारा पानी आपका यहाँ अक्यूमुलेट हो गया। अब अगर गर्म पानी वेस्टर्न पैसिफिक में आ गया तो क्या होगा, लो प्रेशर बनेगा, हाँ जी बनेगा, कलर चेंज करते हैं इसका। और लो प्रेशर बनने के बाद यहाँ क्या होगा, कन्वेक्शन होगा, क्या बनेगा यहाँ पे, क्लाउड्स बनेंगे, क्लाउड्स बनेंगे तो क्या होगा, बारिश होगा। फिर बारिश होने के बाद क्या होगा, जो यहाँ पानी थोड़ी जो हवा ड्राई हो गई है वो क्या करेगी, इधर जाके नीचे गिरेगी, यहाँ क्या बन जाएगा आपका हाई प्रेशर, यहाँ है लो प्रेशर, और ये पूरा आपका कन्वेक्शनल साइकिल एक कंप्लीट हो गया। ठीक है, तो ड्राई कंडीशंस कहाँ पे हैं, ईस्टर्न पैसिफिक में। वेट कंडीशन कहाँ पे है, वेस्टर्न पैसिफिक में। ये है हमारी नॉर्मल जिंदगी, ठीक है, आम जिंदगी, कोई दिक्कत नहीं, सब मस्त, गुड मानसून इन इंडिया, बारिश हो रही है मस्त, कोई टेंशन की बात नहीं है। यहाँ से मानसून विंड्स आ रही हैं, यहाँ घूम जा रही हैं, south west monsoon is good for India, ठीक है, गुड मानसून, कोई दिक्कत नहीं।
क्योंकि कुछ इंटरफेयर करने के लिए है नहीं यहाँ पे, ठीक है। मस्त यहाँ पे हाई प्रेशर बना हुआ है मैस्करेन हाई के पास, लो प्रेशर यहाँ पे तिब्बतन प्लेटो है, वो उसको अट्रैक्ट कर रहा है, अभी कोई दिक्कत नहीं है। अब दिक्कत कैसे होती है? अब दिक्कत होती है जब यहाँ पे कलर चेंज करते हैं हम लोग, हमारी ट्रेड विंड जब वीक हो जाती है। अब ये ट्रेड विंड मान लो हो गई वीक, तो जब विंड वीक हो गई, जो धक्का मारने वाला फोर्स कम हो गया, अब ये जो पानी यहाँ इतना अक्यूमुलेटेड है ना करण मैम, वो वापस फ्लो बैक करना चालू करता है ऐसे। इसकी वजह से काउंटर इक्वेटोरियल करंट पढ़ोगे आप। ओशन करंट में बीच में एक इक्वेटर के पास काउंटर इक्वेटोरियल करंट चल रहा था, वो विंड हो गई वीक, दो अपोजिंग फोर्सेस है, एक विंड धक्का मार रही है ऊपर से, नीचे ओशन करंट पानी को लेके जा रहा है। अब विंड वीक है तो पानी को धक्का मारने के लिए करंट है ही वहां पे, तो उससे क्या हो गया कि अब आपका काउंटर इक्वेटोरियल करंट जो है वो वार्मर वाटर्स को क्या कर रहा है, यहाँ पे अब अक्यूमुलेट कर देगा, वहां पे ईस्टर्न पैसिफिक में। अब यहाँ पे अगर ईस्टर्न पैसिफिक में वार्मर वाटर्स आ गए तो अब क्या होगा, अब यहाँ पे लो प्रेशर बन जाएगा, यहाँ पे अब बारिश होगी और यहाँ पे क्या हो जाएगा, हाई प्रेशर हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ड्रॉट लाइक कंडीशन हो जाएगी इंडोनेशिया में, ऑस्ट्रेलिया में, इंडिया में, बिकॉज यहाँ पे जो विंड्स है now they start interfering with the monsoon winds, और इस कंडीशन को हम बोलते हैं डेवलपमेंट ऑफ El nino. हमारे यहाँ समर कंडीशन में आता है, समर मंथ में जनरली मई जून जुलाई, और उस समय आपको पता है सदर्न हेमिस्फीयर में विंटर्स हो रही होती है, तो वो लोग इसको विंटर्स बोलते हैं। इसलिए कई बार अगर आप पढ़ेंगे तो कंफ्यूज मत होना कि उनके विंटर में आ रहा है सर, आप बोल रहे हो समर में आ रहा है, हमारी समर है उनकी तो विंटर है। तो ये है el nino condition. El nino में क्या होता है, warmer waters they shift towards the eastern Pacific, making a low pressure there, resulting in rainfall and floods, drought like conditions in India and Australia. ठीक है, अब इसको Southern Oscillation क्यों बोलते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहीं पे इसको मैं इरेज कर देता हूँ आप लोगों के लिए ताकि फटाफट हो जाए। देखिए क्या होता है, इसको मेजर करना जब हमने चालू किया तो यहाँ पे दो जगह हैं, ठीक है, जहाँ इनको मेजर किया जाता है। यहाँ पे दो पोर्ट्स हैं, डार्विन एंड ताहिती, ठीक है। यहाँ पे एक डार्विन पोर्ट है ऑस्ट्रेलिया का और यहाँ पे सेंट्रल पैसिफिक में एक ताहिती पोर्ट है जहाँ पे इनको मेजर किया जाता है। तो इन दोनों के बीच में जब पानी का टेम्परेचर वेरिएशन होता है तो ऑब्वियसली प्रेशर वेरिएशन होगा, उसको Southern Oscillation बोला जाता है, उसको एसओ इंडेक्स भी बोलते हैं। तो जनरली जो ये Southern Oscillation है ये मैच करता है with the condition of El Nino. That means कि यहाँ पे क्या हो जाता है, वार्मर वाटर्स हो जाते हैं और यहाँ पे क्या हो जाते हैं, कोल्डर वाटर आ जाता है, जिसकी वजह से रिजल्टिंग हाई प्रेशर हो जाता है, यहाँ पे रिजल्टिंग लो प्रेशर हो जाता है, यहाँ पे ड्रॉट लाइक कंडीशन आ जाती है, सूखा हो जाता है, और यहाँ पे rains and flood like condition हो जाती है। ये होता है आपका El nino.
ठीक है, इसलिए इसको Southern Oscillation इंडेक्स बोलते हैं। डिटेल में और इसको हम पढ़ेंगे LIVE Foundation Batch में, but this is the main theory how it works in reality. ठीक है, ये मेन प्रोसेस है। अब इसी में अगर मैं आपको La nina मुझे समझाना हो तो La nina में समझा सकता हूँ। La nina में एग्जैक्टली इसका ऑपोजिट होता है। अब इंस्टेड ऑफ बिकमिंग वीकर, जो ट्रेड विंड्स होती हैं वो और स्ट्रांग हो जाती हैं, और जब स्ट्रांग हो जाएगी तो वो और गर्म पानी जो है, ज़्यादा ज़्यादा पानी है, लो प्रेशर और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, और जब ये स्ट्रांग हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा बारिश होती है। उससे क्या होता है, इंडिया में भी फ्लड्स आ जाते हैं। तो La Nina is good, but too much of anything, excess of anything is also bad. So ज़्यादा बारिश में मतलब इंडिया में फ्लड्स आ जाएंगे, बाढ़ आ जाती है, because our economy is also dependent on lot of rivers, ठीक है, हिमालयन रिवर्स। तो उस कंडीशन में यहाँ तो देखो ड्रॉट लाइक कंडीशन है ही, ठीक है, पहले से था सूखा था, यहाँ के लोग जानते हैं, लेकिन यहाँ अपवेलिंग भी उतनी अच्छी हो रही होती है, यहाँ पे अपवेलिंग हो रही है, ठंडा पानी ऊपर आ रहा है। La nina में क्या हो रहा है, और स्ट्रांग होगी कंडीशन, मतलब नॉर्मल कंडीशन को आप और इंटेंसिफाई कर दो, वो La nina हो जाएगा। अब जनरली ये देखा गया है कि जो एनसो या el nino और La nina होता है, जनरली इसके बीच में तीन से पांच साल का गैप रहता है, जनरली ऐसा होता है। बट ये अब ना कहना बड़ा मुश्किल है आफ्टर क्लाइमेट चेंज जब से इंटेंसिफाई हो गया। अब हम ये एब्सोल्युटली कह नहीं सकते कि ऐसा होगा दो से तीन साल में, बड़ा ही स्पोरेडिक सा हो चुका है, ठीक है, कंसिस्टेंट रहा नहीं है ये, तो इस वजह से हम एग्जैक्टली कह नहीं सकते कि इसमें क्या होने वाला है। तो ये बेसिकली el nino और La nina की कंडीशंस हैं। अब आते हैं एक बड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट पे इस चीज को लेके कि how do they impact India. जैसे मैंने बताया, El Nino is bad for India because it leads to drought and affects Indian monsoon and agriculture. 20% drop in rainfall is seen in some El Nino years, 10% rain deficit in last 10 El Nino years, 18% drop in sugarcane output, especially जो खरीफ क्रॉप है आपकी, ठीक है, रेनफॉल डिपेंडेंट है, ठीक है, वो अफेक्ट हो जाती है ड्यूरिंग दैट सीजन। अगर आप देखोगे हार्वेस्टिंग है, and in fact even rabi crop की जो सोइंग होती है वो भी अफेक्ट हो जाती है ड्यूरिंग दैट सीजन। तो overall it has a significant impact on our economy because हमारी इकोनॉमी अभी भी मेजरली एग्रेरियन है, तो ये उसका इंपैक्ट है। मतलब apart from the climatic effects, it has a significant impact on sugar, rice, cotton, oil seed, wheat production. तो हमारी इकोनॉमी में इसका डायरेक्ट इंपैक्ट होता है। और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं बताता हूं आपको, आजकल एक ट्रिपल डिप का फिनोमेना देखने को मिल रहा है। What is this triple dip La Nina? तो जनरली ऐसा माना जाता है कि ये La nina का जो पीरियड है ये तीन कंसेक्यूटिव ईयर्स तक देखने को मिलता है। अभी इस बार इंडिया में देखा जा रहा है कि सितंबर 2020 में बिल्ड हुआ और छह महीने तक ये एक्सटेंड होने वाला था, बट अब ऐसा भी माना जा रहा है कि there is a seventy percent chance कि ये सितंबर नवंबर 2022 से लेके फरवरी 2023 तक कंटिन्यू करेगा। इसको हम लोग बोल रहे हैं as triple dip La Nina. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। La nina में जैसे आप जानते हैं कि results in good rain conditions, floods in India. और ये जनरली आपका विंटर सीजन के आसपास आता है, मतलब later half of the month या ईयर एंड के आसपास आपका आता है। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊं, बहुत कम जगह मिलेगा, बुक में भी नहीं मिलेगा, ये गारंटी दे सकता हूं मैं आपको। क्या आप जानते हो कि el nino अर्थ की रोटेशन स्पीड को स्लो डाउन कर देता है? नहीं पता था ना? पता था या नहीं पता था? अगर पता तो जल्द फटाफट कमेंट सेक्शन में बताना, नहीं पता था फिर भी बताना। ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं मैं आपको कैसे होता है। तो el nino क्या है, एक स्टडी पाई गई है कि el nino जो है, बिकॉज ये आपके regular water pattern and weather pattern को अफेक्ट कर रहा है, this results in slowing down of earth's rotation. और ये क्यों हो रहा है? बहुत सिंपल है। अर्थ रोटेट करती है हमारी वेस्ट टू ईस्ट, ठीक है, ऐसे रोटेट कर रही है। अब अगर हम यहां देखें el nino कंडीशन में क्या हो रहा है, el nino कंडीशन में यहां पे आप देखो, यहां पे लो प्रेशर डेवलप हो रहा है। तो अगर यहाँ लो प्रेशर है तो यहाँ रॉकी माउंटेन्स हैं, कंपैरेटिवली वहां पे इसके यहाँ पे हाई प्रेशर होगा। तो अगर मेरी अर्थ इधर रोटेट कर रही है, लेकिन आपको पता है विंड कहाँ शिफ्ट करती है, हाई प्रेशर से, से लो प्रेशर, तो उल्टा विंड्स इधर ट्रैवल कर रही है कुछ कुछ, क्योंकि अगर इधर लो प्रेशर है el nino में, याद है ना बारिश हो रही है यहाँ पे, तो इधर हाई प्रेशर है, और इसकी वजह से ये उल्टी तरफ ड्रैग कर रहा है। तो एटमॉस्फेयर दूसरी तरफ मूव कर रहा है और अर्थ इधर की तरफ मूव कर रही है, इधर उधर इधर उधर, नॉट ऋतिक रोशन, ओके <laughs> ठीक है, इधर उधर, ये इधर जा रही है अर्थ, और ये क्योंकि हाई प्रेशर इधर बन गया, इधर लो प्रेशर है कंपैरेटिवली, तो एटमॉस्फेयर इधर ड्रैग कर रहा है। इस वजह से पाया गया है कि बहुत माइक्रो सेकेंड भले ही हो, लेकिन अर्थ की रोटेशन स्पीड स्लो डाउन होती है। और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं before I end this video, and I am pretty sure आपको ये भी शायद कम पता हो कि जब La nina आता है ना, तो La nina कंडीशन में अमेरिका की इधर की तरफ हरिकेन जो के जो चांसेस होते हैं वो बड़े ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं, स्ट्रांग हरिकेन सीजन हो जाता है। क्योंकि यहाँ कंपैरेटिवली क्या होता है, ड्राई वेदर होती है, उसके कंपैरिजन में यहाँ पे जनरली वेट वेदर होती है, जो कि यूजफुल होती है हरिकेन बनाने के लिए, जिसको हम लोग इंडिया में ट्रॉपिकल साइक्लोन्स भी बोलते हैं। और इसी वजह से UPSC ऐसे सवाल भी पूछता है। ये सवाल आया था प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे, क्वेश्चन का है, आप मुझे बताइएगा कि what is this el nino Modici, ठीक है, इसका आंसर मुझे जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में, और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे। ये हम LIVE FOUNDATION COURSE में देखेंगे कि el nino Modici क्या होता है, La nina Modici क्या होता है, फिर what is this concept called as Indian Ocean dipole, and similarly this concept called as equino. तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग और डीपर अंडरस्टैंडिंग वाले टॉपिक्स के लिए जुड़िए फटाफट हमारे साथ LIVE FOUNDATION BATCH of StudyIQ और यूज करिए कोड डीप लाइव। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया और कमेंट सेक्शन में आंसर जरूर लिखिएगा, and do let me know if you have any particular request for any video. मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Till next time, thank you so much, good day, जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।